दोस्तों, अगर आपके सैमसंग के फ़ोन में कॉल नहीं आ रही है, कोई भी कॉल कर रहा है तो आपके पे इनकमिंग कॉल आ ही नहीं रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आप क्या करिए, स्लाइड डाउन करिए और देख लीजिए आपके में डी एन डी मतलब do not disturb mode तो नहीं लगा है। अगर लगा है तो आपके पे कॉल आएगी, आपको पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। तो आप इसको सिंपली हटा दीजिए। इसको हटाने के बाद आप देखिए आपके में कॉल आने लगेगी। अगर कॉल ना आए तो आप क्या करेंगे, आप ये चेक करेंगे कहीं आपके में फ्लाइट मोड तो नहीं लगा हुआ है। अगर फ्लाइट मोड लगा है तो इसको हटाइए, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी, आपके में कॉल आने लगेगी। और अगर इन दोनों में से कुछ भी नहीं लगा है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली स्लाइड डाउन ही करेंगे और जानबूझ करके इंटेंशनली एक बार फ्लाइट मोड लगाएंगे और इसके बाद इसको हटा देंगे और अब ट्राई करेंगे आपकी प्रॉब्लम सही हुई या फिर नहीं। अगर अभी भी प्रॉब्लम नहीं सही हुई तो आप क्या करेंगे, आप अपने में दबाएंगे पावर बटन, प्रेस करेंगे थोड़ी देर तक और रीस्टार्ट पे क्लिक करके अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे अगर अभी भी प्रॉब्लम ना सही हो तो आप करेंगे क्या, आप चले जाएंगे अपने फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल और यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। अगर सिस्टम अपडेट आया है तो कर लीजिए, उसके बाद देखिए अगर अभी भी प्रॉब्लम ना सही हो तो आप क्या करेंगे, आप बैक कर लेंगे और यहाँ पे ऐप्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप ऊपर लिख करके सर्च कर लेंगे फोन। ओके, फोन लिख करके सर्च करेंगे, यही फोन ऐप दिखाएगा, सिंपली इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, स्टोरेज पे क्लिक करेंगे, क्लियर डाटा पे क्लिक करके डिलीट कर देंगे, बैक कर लेंगे, इसको एक बार फोर्स स्टॉप कर देंगे और अब देखेंगे आपके में प्रॉब्लम सही हुई या फिर नहीं। अगर अभी भी प्रॉब्लम ना सही हो तो आप क्या करेंगे, यहीं पर आप बैक करके जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल, रीसेट पे क्लिक करेंगे, नीचे की साइड स्क्रॉल करेंगे, रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका स्क्रीन लॉक का पिन है वो डालिए, यहाँ पे फिर से रीसेट पे क्लिक करिए, इसकी सेटिंग्स हो जाएंगी रीसेट और अब आपके में कॉल आने लगेगी। इनकेस अभी भी अगर किसी प-, किसी पर्टिकुलर एक दो बंदे की कॉल ना आए तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली जाएंगे सेटिंग्स में, ये ऐप फोन वाला ऐप खोल लेंगे और थ्री लाइनिंग्स पे क्लिक करके सेटिंग्स में चले जाएंगे। यहाँ पर ब्लॉक्ड नंबर्स पे क्लिक करेंगे और देख लेंगे कहीं आपने उसको ब्लॉक तो नहीं कर रखा, ब्लॉक कर रखा होगा तो कॉल उसकी कैसे आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ब्लॉक है उसको अनब्लॉक करना है तो सिंपली यहाँ पे माइनस वाले आइकन पे क्लिक करिए, वो अनब्लॉक हो जाएगा। ओके, तो अगर कुछ एक बंदे की नहीं आ रही थी तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, अगर किसी की भी नहीं आ रही थी तो आप ये सारी सेटिंग्स जो भी हमने बताई हैं, जो भी ट्रबल शूटिंग स्टेप्स, इनको फॉलो करेंगे, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।